जय श्री कृष्णा दोस्तों, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दोस्तों, नया साल आने को है और 2022 का अंतिम दिन चल रहा है। बहुत ही दो तीन दिन में आप 2023 में प्रवेश करेंगे और मैं कहूँगी कि नए साल से ही क्यों शुरुआत करें अच्छे कार्यों की। आप 2022 के एंड में भी शुरुआत कर सकते हैं। यदि आप अपने घर में सुख, शांति, समृद्धि, वैभव सभी पाना चाहते हैं तो आप बिल्कुल सुबह उठते से ये कार्य अवश्य करें, क्योंकि जिस घर में ये कार्य होता है, जिस घर की महिला ये कार्य करती है, उस घर में कभी भी लक्ष्मी की कमी नहीं होती, धन की कमी नहीं होती, आकस्मिक दुर्घटनाएँ नहीं होती और कोई बड़ी दुर्घटना होने वाली है, कोई बड़ा आपके साथ अनिष्ट होने वाला है, बहुत छोटे में होकर निकल जाता है। क्योंकि एक तरह से ये कार्य कर कर आप अपन, अपने पितृ देवताओं को, देवी देवताओं को, कुल देव, देवी देवताओं को सबको प्रसन्न कर सकते हैं और माँ लक्ष्मी की असीम कृपा प्राप्त कर सकते हैं, भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त कर सकते हैं। आप प्रतिदिन चाहें तो प्रतिदिन ही करें, नहीं कर सकते हैं, कुछ विशेष कारण है कि आप जॉब वाली हैं तो नहीं कर सकती हैं, या सुबह से आपके घर में बहुत ज़्यादा काम होते हैं, नहीं कर सकती हैं, कोई बात नहीं। आप गुरुवार या सबसे ज़्यादा अच्छा दिन, उत्तम दिन इसके लिए शुक्रवार माना गया है। शुक्रवार को आप यह कार्य कर सकते हैं और अपने घर में हमेशा सुख, समृद्धि, वैभव, ऐश्वर्य, शांति सभी आप जो चाहते हैं वह पा सकते हैं। आपको करना ही है कि सुबह सबसे पहले तो यदि आप गृहिणी हैं और जिम्मेदार एक महिला हैं तो आपको प्रयास करना चाहिए कि आप छः साढ़े छः बजे तक, यानी सूर्योदय तो छः बजे से पहले ही हो जाता है, लेकिन यदि सूर्योदय के बाद भी छः साढ़े छः बजे तक भी उठ जाते हैं तो श्रेष्ठ माना जाता है। यदि इससे पहले उठते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, उठना भी चाहिए, क्योंकि महिलाओं की ही जिम्मेदारी होती है अपने घर को सुखों से भरपूर करने की। पुरुषों का काम है आपको कमाई करके ला के देना, पैसा हाथ में देना। आप उसको कैसे खर्च करते हैं, उसको अपने घर में सुख शांति के लिए कैसा उपयोग में लाते हैं और क्या कर सकते हैं जिससे आपके घर में हमेशा सुखों की भरमार रहे, शांति रहे, आपस में प्रेम रहे। तो ये कार्य सब महिलाओं को ही करना होता है, महिलाओं को ही दिखना होता है, महिलाओं की जिम्मेदारी बनती है। आप पूरा कार्य करते हैं, खाना भी बनाते हैं। यदि आपके घर में मेड नहीं है, काम वाले नहीं हैं, तो आप झाड़ू पोछा भी करते ही होंगे, कपड़े भी धोते होंगे, बर्तन भी साफ़ करते होंगे। वह सब कार्य एक अलग बात है, लेकिन यदि उसकी साथ साथ आप दस मिनट अपने सुखों के प्राप्त करने के लिए करते हैं, तो मान कर चलिए कि आपके घर में सुख समृद्धि आने से कोई नहीं रोक सकता। आपको करना ये है कि सुबह प्रयास करें कि जल्दी उठें, छः साढ़े छः बजे छः बजे तक, और सबसे पहले अपने घर की झाड़ू, यदि आपके यहाँ मैड आती है तो आप पूरे घर की नहीं लगा सकते, कोई बात नहीं। जो मेन गेट होता है उसके बाहर का हिस्सा, उसकी देहरी, वो हिस्सा अवश्य साफ करें, स्वयं साफ करें। जरा सी झाड़ू लगाकर उस हिस्से को या तो पोंछ लें या धो दें पानी से। उसके बाद आप स्नान कर लें। स्नान करने के बाद सिर्फ आपको करना ये है कि एक थाली में छोटा सा कलश, जल का कलश भरा हुआ हो। यदि फूल आपके घर में आते हैं तो एक आध फूल हो, थोड़ी सी हल्दी या कुमकुम, ये दोनों चीज़ों में से कुछ हो, एक दो चावल के दाने, अक्षत, अक्षत के दाने, यदि चाहें तो दीपक यदि प्रज्वलित कर सकते हैं शुक्रवार के दिन तो दीपक हो। इतना कार्य यदि आप कर लेते हैं, इतनी सामग्री के साथ ये कार्य कर लेते हैं, तो आप मान के चलिए कि जो आपकी इच्छा है पूरी होगी। आपने स्नान कर लिया, उसके बाद आपने सबसे पहले उठे, उसके बाद जगह साफ करी। यदि पूरा घर झाड़ू पोछा कर सकते हैं तो करें, नहीं कर सकते हैं तो जो मुख्य द्वार है उसका वाला स्थान साफ कर लें। उसके बाद स्नान करके स्वच्छ होकर और स्वच्छ वस्त्र धारण करके आप थाली लगाएं। थाली में पूजन की जो सामग्री होती है वह लें और जो मेन गेट होता है, जो आपकी देहरी होती है मेन गेट की, आप उसके दोनों साइड स्वास्तिक या लक्ष्मी जी के चरण, आप हल्दी से स्वास्तिक बनाते तो हल्दी से बनाएं, रोली से बनाते तो रोली से बनाएं। यदि स्वास्तिक बनाना चाहे तो स्वास्तिक बनाएं, नहीं तो माँ लक्ष्मी के चरण शुक्रवार की शुक्रवार, और चाहें तो गुरुवार को भी आप बनाएं। और अंदर यदि चरण बनाते तो अंदर प्रवेश करते हुए, और यदि स्वास्तिक बनाते हैं तो उसके आसपास दो दो लाइनें खींचना ना भूलें। ये आपके घर में माँ लक्ष्मी को प्रवेश कराने का एक बहुत अच्छा तरीका है। और सिर्फ माँ लक्ष्मी ही नहीं, इससे पितृ देवता प्रसन्न होते हैं। अब जब भी, भी आपके घर के पुरुष काम के लिए बाहर जाते हैं, बच्चे पढ़ाई के लिए बाहर जाते हैं और इसके साइड से होकर निकल कर जाते हैं, तो आप अपने बच्चों को, अपने पति को और आप स्वयं अपने इष्ट का, अपने देवी देवता, कुल देवता, पितृ देवता का आशीर्वाद प्राप्त कर कर भेजते हैं, जिससे उनके, उनका पूरा दिन बहुत अच्छा निकलता है। वो जिस कार्य में हाथ डालते हैं, जो कार्य करना चाहते हैं, वह कार्य पूरी तरीके से संपन्न होता है, पूरी तरीके से अच्छे तरीके से दिन निकलता है। यदि आपने दीपक भी लिया हुआ है तो एक चावल का दाना रखें, उस पर दीपक प्रज्वलित कर कर रखें और प्रभु से विनती करें कि मेरे घर में सुख समृद्धि हमेशा बनी रहे। जब दीपक ठंडा हो जाए, आप दीपक उठाकर अंदर ला सकते हैं और प्रयास करें कि कम से कम आधी घंटा कोई निकलता भी है तो उस स्वास्तिक को न बिगड़ने दें या जो चरण बनाए हैं अपने लक्ष्मी जी के, वह चरण न बिगड़ने दें। कलश से दोनों तरफ जल छोड़ें और उसके बाद अपने घर अंदर आ जाएं। उसके बाद आपको जो भी कार्य करना है करें, लेकिन जो जिस घर में महिला, घर की एक महिला, ज़रूरी नहीं है बहुत सभी महिलाओं को करना, ऐसा कुछ नहीं है, एक महिला भी यदि ये कार्य कर लेती है उस घर के पूरे सदस्य सुख प्राप्त करते हैं, धन प्राप्त करते हैं, वैभव प्राप्त करते हैं और सफलता प्राप्त करते हैं। उस घर के बच्चे संस्कारवान होते हैं और साथ ही साथ वह अपने कैरियर की ऊंचाई तक जाते हैं। ये बहुत छोटी-छोटी सी बातें हैं। आजकल हमने ये सब करना छोड़ दिया है, इसीलिए इतने कष्टों से गुजर रहे हैं। इतने ही देख रहे हैं कि हमारे बच्चे, हमारे घर के जो बहुएं आ रही हैं वह संस्कारवान नहीं हैं, घर में कलह बनी रहती है। लक्ष्मी की आवक होते हुए धन आता भी है तो अनावश्यक खर्चों में खर्च हो जाता है। लेकिन जब हम यह कार्य करते हैं तो हमारे बड़े बूढ़ों का आशीर्वाद, हमारे देवी देवताओं का आशीर्वाद हमें इस तरीके से प्राप्त होता है कि हमारे घर में संस्कार बच्चों के अच्छे बनते हैं और धन, वैभव, लक्ष्मी सभी हमारे घर में विराजमान होती हैं। बहुत छोटा सा उपाय है, प्रयास करें, प्रतिदिन कर सकते हैं तो प्रतिदिन करें, यदि नहीं कर सकते हैं तो आप गुरुवार और शुक्रवार करें। गुरुवार शुक्रवार को भी नहीं कर सकते हैं तो शुक्रवार का दिन विशेष करके माँ लक्ष्मी का माना जाता है, उस दिन आप ये कार्य करने से बिल्कुल अपने आप को न चूकें। क्योंकि मैं फिर से कहूँगी कि जो जिस घर की महिला ये कार्य करती है उस घर में सुख समृद्धि की कभी कमी नहीं होती। आप करके देखें विश्वास के साथ, आप पर और आपके पूरे परिवार पर भोलेनाथ की कृपा हमेशा बनी रहे। ओम नमः शिवाय।